आज से 3 दिवसीय रूस दौरे पर जाएंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। एससीओ के रक्षा मंत्रियों की मीटिंग में करेंगे शिरकत। LAC तनाव के बीच रूस में चीन और पाकिस्तान की चालबाजी का मुंहतोड़ जवाब देंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। एससीओ के ग्रुप में चीन पाकिस्तान के रक्षा मंत्री भी हो सकते हैं शामिल। राजनाथ सिंह की हाई लेवल बैठक में LAC विवाद पर आगे की रणनीति पर हुई चर्चा। रूस दौरे को लेकर भी एजेंडा तय। LAC पर मंथन के बाद एनएसए अजीत डोभाल का बड़ा बयान। डोभाल ने कहा, भारत लंबे संघर्ष के लिए तैयार है। LAC पर चीन ने मंगलवार को फिर की घुसपैठ की कोशिश। भारतीय जवानों को देखकर वापस भागे। 31 अगस्त को भी दोनों देशों के जवानों के बीच हुई थी झड़प। भारत ने चीनी घुसपैठ की कोशिश का दिया करारा जवाब। सेना ने पैंगोंग के ब्लैक टॉप पोस्ट पर किया कब्जा। चीनी कैमरे, सर्विलांस सिस्टम उखाड़ कर फेंका। चीन के पैंगोंग कांड पर सबसे बड़ा खुलासा। भारत को 24 घंटे पहले थी पूरी खबर। चीनी साजिश पर हाई अलर्ट पर थी भारतीय सेना। ड्रैगन ने कैलाश पर्वत पर तैनात की एटमी मिसाइलें। हिंदुस्तानी फौज ने भी ऊंचाई वाले इलाकों में मोर्चा संभाला। LAC पर किसी भी वक्त हमला कर सकता है चीन। मुंहतोड़ जवाब देने के लिए हाई अलर्ट पर भारतीय सेना। LAC पर चुमार में चीनी सैनिकों की घुसपैठ की खबरों का Indian Army ने किया खंडन। एक समाचार एजेंसी ने फैलाई थी खबर। LAC पर स्पंगुर के पास चीन ने बनाए 2 सैनिक कैंप। यहीं से चीन भारतीय क्षेत्र पर नजर रखता है। श्रीनगर लेह हाईवे आम लोगों के लिए बंद, सिर्फ सुरक्षा बलों का मूवमेंट होगा। LAC पर जवानों की तैनाती बढ़ाई जाएगी। चीन बॉर्डर पर हैवी डिप्लॉयमेंट करेगा भारत। जिनपिंग के ड्रीम प्रोजेक्ट को बहुत बड़ा झटका। करीब 115 अरब डॉलर के चीन म्यांमार आर्थिक गलियारे के काम पर ब्रेक। म्यांमार ने कहा, चीन भरोसे लायक नहीं। न्यूक्लियर हथियार डबल करने में जुटा चीन। पेंटागन की रिपोर्ट में बहुत बड़ा खुलासा। अमेरिका तक मार करने वाली एटमी मिसाइलें बनाने में जुटा ड्रैगन। LAC पर भारत के आक्रामक रवैये के बाद चीन के सुर बदले। बोला, भारत तनाव बढ़ाने वाले किसी भी एक्शन पर रोक लगाए, मतभेद दूर करना जरूरी। मंगलवार को भी लगातार दूसरे दिन भारत चीन के बीच सैन्य स्तर की बैठक हुई। 9 घंटे तक चली बैठक बेनतीजा रही। चीन ने तिब्बत में पीएलए की वॉर टाइम एक्सरसाइज का वीडियो रिलीज किया। वीडियो में तोप और मिसाइल से युद्ध का अभ्यास करता दिखा चीन। जिनपिंग ने सोमवार शाम पीएलए कमांडर्स की मीटिंग ली। सूत्रों की माने तो बैठक में LAC पर सैन्य तैयारियों की समीक्षा की गई। दुनिया में कूटनीतिक स्तर पर भारत चीन को कमजोर करने में जुटा। भारत ने संयुक्त राष्ट्र को पत्र लिखकर यूएनएससी के विस्तार की मांग की है। चीन की तबाही के लिए भारत अमेरिका की तैयारी। साउथ चाइना सी में यूएस जहाज के साथ इंडियन नेवी का युद्धपोत तैनात। समंदर में चीन को अमेरिका ने चारों तरफ से घेर लिया। 4 यूएस एयरबेस पर घातक परमाणु बॉम्बर तैनात कर दिए।
अंडमान में रूस भारत 4 और 5 सितंबर को संयुक्त युद्धाभ्यास करेंगे। भारतीय जंगी जहाज और 3 रूसी वॉरशिप एक साथ दिखेंगे। चीन को घेरने के लिए अमेरिका की रणनीति। साउथ कोरिया के आसमान में फिर से दिखे यूएस के जासूसी विमान। सूत्रों के मुताबिक अमेरिका चीन पर न्यूक्लियर हमला करने की तैयारी में। अमेरिका चीन के 6 सबसे बड़े शहरों को बर्बाद करने का फुल प्रूफ प्लान बना चुका है। चीन ने हिमाकत करते हुए ताइवान की हवाई सीमा में घुसपैठ की। सैटेलाइट तस्वीरों से चीन की इस नापाक चाल का खुलासा हुआ। चीन ने चेक रिपब्लिक को धमकी दी, कहा ताइवान का साथ दिया तो चुकानी होगी भारी कीमत। इजरायल यूएई को F-35 fighter jet दे रहा है चीन। इस डील का लगातार विरोध कर रहा है क्योंकि इस डील से चीन के दोस्त ईरान और टर्की खौफजदा हैं। चीन के साथ बढ़ती तल्खी के बीच ऑस्ट्रेलिया अपनी विदेश नीति को मजबूत करने में जुटा है। स्कॉट मॉरिसन की सरकार इस हफ्ते एक नया कानून पेश करेगी। तिब्बत के निर्वासित राष्ट्रपति लोबसांग सांगे ने चीन के नए समाजवादी तिब्बत को फरेब बताया, कहा दुनिया की आंखों में धूल झोंक रहा है चीन। सुशांत केस में ड्रग कनेक्शन आने के बाद बढ़ी रिया चक्रवर्ती की मुश्किलें। NCB जल्द रिया और भाई शोविक से पूछताछ कर सकती है। मुंबई में पकड़े गए ड्रग पेडलर ने NCB के सामने कई बड़े खुलासे किए। सूत्रों के मुताबिक पेडलर बॉलीवुड सेलिब्रिटीज को करता था ड्रग सप्लाई। ड्रग पेडलर से NCB कर रही है पूछताछ। रिया के भाई शोविक के कनेक्शन होने के भी सबूत मिले। रिया के वकील का दावा, सुशांत की बहनों को थी उनकी मेंटल हेल्थ की जानकारी, व्हाट्सएप चैट का हवाला दिया। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने दिल्ली मुंबई में छापेमारी की। दिल्ली के पोस्ट ऑफिस से 3.5 किलो गांजा जब्त किया। तलाशी अभियान के दौरान पुंछ में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली। भारी मात्रा में गोला बारूद बरामद। पुंछ में आतंकियों का चीनी कनेक्शन आया सामने। आतंकी ठिकानों से 2 चीनी पिस्टल, 4 चीनी हथगोले और 2 वायरलेस सेट बरामद किए। सीमावर्ती इलाकों में सुरक्षा ढाल साबित हो रहे बंकर। कठुआ में पाक की गोलीबारी से बचने के लिए लोग बंकर में रहने के लिए मजबूर। पाकिस्तान आर्मी चीफ 2 दिन के दौरे पर कराची पहुंचे, बाढ़ प्रभावित इलाकों का जायजा लिया। बांग्लादेश में भारत की उच्चायुक्त रीवा गांगुली से मिले बांग्लादेश के एयर चीफ, गिफ्ट में मिली तेजस की पेंटिंग। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी पंचतत्व में विलीन हुए। राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार हुआ। देश ने नम आंखों से विदाई दी। पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की अस्थियां गंगा में प्रवाहित। बड़े बेटे अभिजीत मुखर्जी ने हरिद्वार जाकर अस्थियों को विसर्जित किया। डोनाल्ड ट्रंप ने पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के निधन पर शोक जताया, कहा भारत ने एक महान नेता को खो दिया।
वीकेंड लॉकडाउन में योगी सरकार ने ढील दे दी। अब शनिवार को भी बाजार खुलेंगे, रविवार को रहेगी साप्ताहिक बंदी। सुबह 9 बजे से रात 9 बजे तक बाजार खुलेंगे। 2 साल तक बढ़ाई जा सकती है बैंक लोन की किश्त चुकाने में छूट। ब्याज पर ब्याज न लगाने की मांग पर भी विचार किया जाएगा। हाईकोर्ट के आदेश के बाद डॉक्टर कफील खान मथुरा जेल से रिहा हुए। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने दिए थे फौरन रिहाई के आदेश। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट जनरल मनोज सिन्हा ने हजरतबल दरगाह का दौरा किया। श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए की जा रही व्यवस्था का जायजा लिया। रविशंकर प्रसाद ने जकरबर्ग को चिट्ठी लिखी। फेसबुक इंडिया पर दक्षिणपंथी पेजेस को डिलीट करने का आरोप लगाया। राहुल ने ट्वीट करके साधा था निशाना। Tamilnadu में देश की पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर की नियुक्ति की गई। M. Veeralakshmi को डायल 108 एम्बुलेंस सेवा के अंतर्गत भर्ती किया गया। स्वच्छता सर्वे 2020 की रैंकिंग में नई दिल्ली नगर पालिका परिषद ने बाजी मार ली। एनडीएमसी ने एक साल में अपने प्रदर्शन में 2 अंक का सुधार किया। जीडीपी में 24% की गिरावट पर सियासी घमासान मचा। राहुल गांधी ने कहा, नोटबंदी और गलत नीतियों से बर्बाद हुई देश की इकोनॉमी। प्रियंका गांधी ने भी मोदी सरकार पर साधा निशाना। ट्वीट कर लिखा, मोदी ने अर्थव्यवस्था को डुबो दिया, आर्थिक पैकेज को बताया हाथी का दांत। अमेरिका के साथ कारोबारी भागीदारी के नए दरवाजे खोलेगा भारत। उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने व्यापारिक मसलों को सुलझाने की बात की। जम्मू कश्मीर में नए डोमिसाइल कानून के बाद 12,50,000 लोगों को बांटा जा चुका है आवास प्रमाण पत्र। उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने काम में तेजी लाने के लिए कहा है। पटना के जेडीयू दफ्तर में लगाया गया पार्टी का नया पोस्टर। सीएम नीतीश के फोटो के साथ लिखा गया, नीतीश में विश्वास, बिहार में विकास। अंबाला में तैनात लड़ाकू विमान राफेल को कबूतर से खतरा। एयर मार्शल ने पत्र लिखकर जताई चिंता। एयरबेस के 10 किलोमीटर दायरे तक कबूतर उड़ाने पर रोक लगाने की मांग। हैदराबाद में एंटी करप्शन ब्यूरो की बड़ी कार्रवाई। आईएमसी के पूर्व निदेशक देविका रानी और फार्मासिस्ट नागा लक्ष्मी के पास से 4.47 करोड़ रुपए जब्त। अगस्त 2020 की बारिश ने 47 सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। सामान्य से 26.7% ज्यादा बारिश हुई। इससे पहले अगस्त 1973 में सबसे ज्यादा बारिश रिकॉर्ड की गई थी। देश में कोरोना की तेज रफ्तार का सिलसिला जारी। एक दिन में आए 78,000 नए केस, 1027 लोगों की मौत हुई। अब तक 66,000 से ज्यादा लोगों की जान गई। महाराष्ट्र में नहीं थम रहा कोरोना का कहर। 15,000 से ज्यादा नए केसेस मिलने से संक्रमितों की संख्या 8 लाख के पार हुई। 24 घंटे में 320 लोगों की जान गई। पुणे में सबसे ज्यादा 3,493 लोग कोरोना पॉजिटिव हुए। मुंबई में भी 1,100 से ज्यादा केस आए सामने। दिल्ली और यूपी में भी कोरोना का मीटर हाई। उत्तर प्रदेश में 5,343 केस सामने आए तो दिल्ली में 2,312 लोग कोरोना से संक्रमित।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह कोरोना पॉजिटिव, नोएडा से बीजेपी विधायक हैं पंकज। औरंगाबाद के कोविड सेंटर में मानसिक तनाव दूर करने को लेकर पहल की गई। अस्पताल में भर्ती महिलाओं ने खेल का आनंद उठाया। आंध्र प्रदेश के मुख्य स्वास्थ्य सचिव ने अमरावती के अस्पतालों का दौरा किया, स्वास्थ्य कर्मियों के साथ बैठक की। लूटकांड में घायल हुए सुरेश रैना के फुफेरे भाई की मौत हुई। रैना ने ट्वीट कर न्याय की गुहार लगाई। उत्तर प्रदेश के हरदोई में शिष्या समेत साधु और उनके बेटे के पत्थर से कुचलकर हत्या, पुलिस संपत्ति विवाद एंगल से मामले की जांच में जुटी। बागपत में ऑनलाइन क्लासेस के दौरान दो छात्रों ने शिक्षिका को आपत्तिजनक मैसेज भेजे। नाराज शिक्षिका ने दोनों छात्रों की डंडे से पिटाई की, वीडियो हुआ वायरल। पैसे लेन देन के मामले में राजस्थान के जालौर में दबंगों ने युवक को बंधक बनाया, बेरहमी से पीटने के बाद अमानवीय सलूक भी किया। यूपी के हापुड़ में बाइक पर स्टंट करना महंगा पड़ा, एसपी ने हुड़दंग कर रहे युवक को पीटा। कन्नौज में सहकारी विकास बैंक चुनाव बना जंग का मैदान, मतदान के दौरान बीजेपी सपा कार्यकर्ताओं में ईंट पत्थर चले। मध्य प्रदेश के भिंड में 10,000 के इनामी बदमाश को पकड़ने के लिए पहुंची पुलिस और बदमाश ने फायरिंग की। पुलिस को चकमा देकर फरार हुआ बदमाश दिलीप यादव। राजस्थान के टोंक में सनकी पिता ने सो रही पत्नी और बच्चे पर पत्थर से हमला किया, वारदात में मासूम बच्चे की मौत। प्रयागराज में मामूली सी कहासुनी पर दबंगों ने जिम की महिला ट्रेनर को पीटा, पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया। ग्वालियर में 2 गैंगस्टर समेत 7 गिरफ्तार, 15 पिस्टल मैगजीन और 20 लाख रुपए की ब्राउन शुगर भी जब्त। वर्कर की मौत से भड़के ग्रामीणों ने संस्था की गाड़ी में आग लगा दी, तेलंगाना के खम्मम जिले का मामला। गोरखपुर में ग्राहक बनकर फॉरेस्ट टीम ने दुकान से बरामद किए दुर्लभ प्रजाति के कछुए, छापेमारी के बाद 2 की गिरफ्तारी। आंध्र प्रदेश के कृष्णा में महिला ने अपने पति पर मासूम बच्ची को बेचने का आरोप लगाया। 1 साल के बाद पुलिस के पास मामला दर्ज कराने के लिए महिला पहुंची। ओडिशा के कोरापुट में एक तालाब से मिला 3 लड़कियों का शव, पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। मध्य प्रदेश के बैतूल में अज्ञात शख्स का शव मिला, पीपीई किट पहन पुलिस ने शव को अस्पताल पहुंचाया। तिरुवनंतपुरम में डीवाईएफआई के 2 कार्यकर्ताओं की हत्या मामले में 2 और लोगों की गिरफ्तारी हुई। पटना में बदमाशों के हौसले बुलंद, पेट्रोल पंप कर्मचारी से 8,60,000 रुपए की लूट की। पंजाब के जालंधर में फोन छीनकर भाग रहे बाइक सवार 15 साल की लड़की के आगे पस्त हुए।
कर्नाटक के दक्षिण कन्नड़ में बिजली के करंट से हाथी की मौत, जांच कर रहा है वन विभाग। भुसावल से नागपुर जा रही माल डिब्बा गाड़ी के 52 डिब्बे वर्धा के पास पटरी से नीचे उतरे। 4 घंटे की मशक्कत के बाद ट्रेन को पटरी पर लाया गया। मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने बाढ़ग्रस्त इलाकों का दौरा किया। TV9 Bharatvarsh से कहा, बाढ़ से हुए नुकसान की भरपाई सरकार करेगी। गुजरात के कच्छ में उफनती नदी से बाहर निकला मगरमच्छ, सड़क पर 10 फीट लंबा क्रोकोडाइल दिखा। महाराष्ट्र के चंद्रपुर में बाढ़ से बिगड़े हालात, लोगों की मदद के लिए Indian Army को लगाया गया। गढ़चिरौली में गोदावरी, इंद्रावती समेत तमाम नदियों में उफान, बाढ़ की वजह से 200 घर जलमग्न हुए, बिजली और दूरसंचार सुविधा भी ठप हुई है। उत्तर प्रदेश के मेरठ में एक गटर में घोड़ा गिर गया, घंटों मशक्कत के बाद क्रेन के सहारे घोड़े को बाहर निकाला गया। उत्तर प्रदेश के मऊ में मुख्तार अंसारी गिरोह के सदस्यों पर पुलिस का शिकंजा कसा, गैंगस्टर एक्ट के तहत की जा रही है कार्रवाई। बेंगलुरु में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने दी प्रणब मुखर्जी को भावभीनी श्रद्धांजलि, कैंडल जलाकर याद किया। पर्यटकों के लिए खुशखबरी, ताज नगरी में ताजमहल और आगरा किला को छोड़कर बाकी स्मारकों को पब्लिक के लिए मंगलवार से खोल दिया गया। सोलापुर में श्री विट्ठल रुक्मणी मंदिर को खोले जाने की मांग को लेकर वंचित बहुजन अघाड़ी के लोगों ने प्रदर्शन किया। पुलिस ने किया 1200 कार्यकर्ताओं पर मामला दर्ज। राम मंदिर के नक्शे को जल्द मिल सकती है मंजूरी, अयोध्या विकास प्राधिकरण में दाखिल किया गया आवेदन। जबलपुर में कोरोना के चलते नदियों तालाब में गणेश मूर्ति का विसर्जन प्रतिबंधित था, जिसकी वजह से लोगों ने आर्टिफिशियल तालाब में गणेश जी का विसर्जन किया। कर्नाटक के कलबुर्गी में पूरी श्रद्धा भक्ति के साथ गणेश भक्तों ने गणेश जी की मूर्ति का अप्पा लेक में विसर्जन किया। सीएम उद्धव ठाकरे ने परिवार के साथ घर में विराजमान गणेश भगवान की पूजा की। उसके बाद रीति रिवाज सहित गणेश जी की मूर्ति का विसर्जन किया गया। हैदराबाद में कोरोना के चलते नहीं हुई बालापुर गणेश लड्डू की नीलामी। हर साल गणेश मूर्ति विसर्जन से पहले होती है नीलामी। टी सीरीज के मालिक भूषण कुमार ने मंगलवार को गणेश विसर्जन किया। इस दौरान उनकी पत्नी दिव्या खोसला भी साथ थी।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम 6 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।